की शक्ति धरनी के आकर्षण से तो हद की आकर्षण से दूर ले जाती है। वो ग्रेविटेशनल फोर्स वो धरनी के आकर्षण से दूर ले जाती है और ये हद के आकर्षण से। तो इसमें विशेष बाबा ने जो पुरुषार्थ कराया कि मन, बुद्धि, संस्कार, इन पर कर्मेंद्रिय जीत बनना, ये तो इसलिए हम एक एक घंटा योग में तो फिर भी उंगली भी नहीं हिलाकर बैठ सकते, लेकिन चलते फिरते संकल्प शक्ति को ऑर्डर करो और वो ऑर्डर मान जाए। उसके लिए क्या जो पुरुषार्थ है एक्चुअली ये वाला ऑर्डर मानने के लिए, उसमें विशेष एक ही मतलब जितना हम रेगुलर अभ्यास करते हैं ना, एवरी मतलब चलते फिरते का जो अभ्यासी होगा उसमें ही इजी होगा। कुछ ऐसी न्यूज आप सुने और एकदम केवल श्रेष्ठ संकल्प चले, चाहे न्यूज कुछ भी सुने हमारी, इसको कहेंगे संकल्प शक्ति को ऑर्डर प्रमाण चलाना। अब मुझे वो वैसा वाला संकल्प करना ही नहीं जो न्यूज के अकॉर्डिंग है, मुझे वो संकल्प करना है जो उस न्यूज में मैं हेल्प कर सकती हूँ। तो ये संकल्प, ये ऑर्डर करना हुआ। या तो ऑर्डर दे, पहले तो ऑर्डर दे भी सही, ऑर्डर ही नहीं दे तो फिर क्या है। ऑर्डर देना, मैंने आत्मा को बोल दिया, मन को बोलो बिल्कुल अब ये संकल्प करना नहीं है, ये करना है, ऐसे बात करते हो मन से। ये पूरी स्वराज्य अधिकारी की मुरलियां चल रही है, इवन बाबा की भी जो रिवीजन सीजन की मुरली चली, और ये तो मुझे लगता है जो हम लोगों ने स्वराज्य अधिकारी का किया था ना, वो वापस करना चाहिए। तो संकल्प को बोलो और उसी समय ऑर्डर माने, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। तो आज पूरे दिन हम देखेंगे इसी तरह निर्णय शक्ति, संस्कार, पूरे दिन देखे कि जिस समय कहा उसका उसी समय संकल्प करने लगा और फिर वो हमेशा के लिए स्टॉप, उस समय स्टॉप हो जाए, फिर वो बड़बड़ करने लगे मन, ये भी नहीं। तो ये वाला पूरा पुरुषार्थ करना है कि आज कि ऑर्डर दिया, पहले तो ऑर्डर करने की आदत हो कि ऑर्डर ही नहीं करते हैं। कैसे ऑर्डर करें, ऑर्डर की आदत कैसे होगी?
order करो, एकदम चुप। आपको ऐसा संकल्प करना ही नहीं है। आपको यही सोचना है कि बाबा सामने है, उस आत्मा के सामने बाबा है, बस। जिसके लिए भी अगर संकल्प आ रहा है तो क्या order करना है, ये तो हमारे पास बहुत अच्छी लिस्ट है। क्या काम कराना है, क्योंकि इतने पेंडिंग काम पड़े होते हैं, लेकिन वो माने ये बड़ी बात है। तो आज पूरे दिन में order करने की आदत रखो, मन को order करो। देखिए नंबर ऑफ ऑर्डर्स कितने हुए कल बताना, कितने बार हमने order किया माइंड को। चुप, बिल्कुल नहीं, ये नहीं सोचो। order सबसे इंटरेस्टिंग तो order ही है लाइफ में। क्या चाहते हैं हर कोई, चेयरमैन बन जाऊं, नहीं खुद का बिजनेस हो तो मैं चलाऊं दूसरे को। बहू आती है नहीं नहीं वो चाहती कि मैं ही मालिक बन जाऊं, नहीं आती है। हर कोई चाहता है order करना, तो order करो, मजा आएगा। और फिर बुद्धि में बाबा ने मन का संकल्प शक्ति का कराया और बुद्धि की डिसीजन कि कोई भी डिसीजन बुद्धि ले तो ये हो ही नहीं कि ऐसा नहीं होता, करता तो अच्छा रहता, मतलब बुद्धि में डिसीजन पावर नहीं है। तो मन और बुद्धि तो एक सेकंड में फुल स्टॉप वाली। इतना तक कि दादी मतलब दादी जान की किसी ने बहन, किसी बहन के पास थाली आई, उसने वो चीज देख के हो जाता है ना शक्ल बना लेते। दादी ने कहा ये शक्ल क्यों बनाई है, कर्मेंद्रियों पर इतना भी अधिकार नहीं है। तो कहीं भी कोई शक, शक्ल बनाई या कुछ भी हुआ मतलब मन मेरे order में नहीं है। भावना चेंज हो गई, मन मेरे order में नहीं है किसी के प्रति। दोबारा संकल्प चला, मन मेरे order में नहीं है। स्टॉप कहाँ स्टॉप हो जाए, उसी समय स्टॉप हो जाए, फिर वो हमेशा के लिए हो जाए। तो आज हम नंबर ऑफ ऑर्डर्स देखेंगे माइंड का। हम्म, करे order, अच्छा लगेगा, बहुत अच्छा पुरुषार्थ है। order करो, चुप बैठ जाओ, ये सोचो और वो सोचने लग जाए। कई बार कल से किया, ट्राई किया, बहुत अच्छा लगा और अब स्टाइल हो जाती। मन बहुत प्यारा है, मतलब एक बार उसको उस में ढाल दो ना तो उसकी फिर वही आदत पड़ जाती है, वैसे ही सोचने की आदत पड़ जाती है, फिर वो दूसरी तरह से सोचता भी नहीं है। हमको मनसा सेवा करनी भी नहीं पड़ती है, एक्चुअली होता रहता है, क्योंकि वैसा संकल्प ही नहीं करता है। तो order आज का मेन पुरुषार्थ होगा, order करो। नहीं मानता है वो हम कल देखेंगे फिर, क्यों नहीं मानता है, क्या नहीं मानता है।
पर order करें। और दूसरा है बाप, मैं आत्मा, आज का था ही बहुत अच्छा करंट और कनेक्शन। तो मैं आत्मा बाबा के हाथ में हाथ दिया। जब फ़िज़िकल वर्ल्ड में सेवा कर रहे हैं, काम कर रहे हैं, हाथ में हाथ है, एकदम कनेक्टेड है। पूरे दिन देखो कि कहीं छूटा तो नहीं बाबा का हाथ। कनेक्शन, करंट, फिर माया भागेगी। तो आत्मा भी की फीलिंग होगी, बाबा की भी फीलिंग होगी, बाबा साथ में, और माया भाग जाएगी। खुद को बहुत सिक्योरिटी, हाथ में हाथ देना मतलब, दादी का कल हम क्लास एक छोटा सा सुनेंगे, हाथ में हाथ देना मतलब प्यार, हाथ में हाथ देना मतलब सिक्योर फील करना, हाथ में हाथ देना मतलब नशे की निशानी है। वो जब ये ऐसा प्रेसिडेंट अब्दुल कलाम जी जब ओआरसी में आए, इनॉग्रेशन, ओआरसी का इनॉग्रेशन अब्दुल कलाम थे और प्रकाशमणि दादी थी, प्रकाशमणि दादी और अब्दुल कलाम दोनों थे, डॉक्टर एपीजे अब्दुल कलाम। तो दादी उनको रिसीव किया हेलीकॉप्टर से, मतलब जब एंटर हुए वहाँ से लेकर दादी हाथ में हाथ दिए दोनों, अब्दुल कलाम और हम खुद सामने थे उस समय पूरा, तो हाथ में हाथ लेके दादी इधर स्टेज पर पहुँचे। तो कितनी नशे की बात होती है भाई, दोनों की बात है <laughs> उसको भी नशा उसको भी नशा। तो मेरा हाथ किसके हाथ में है? प्रधानमंत्री स्टेज प्रोग्राम में आप वहाँ आपके हाथ में हाथ कैसे लगता है? एक खाली हैंडशेक करते हैं ना, वो फोटो खींचते लेते हैं। तो सारा दिन हाथ में हाथ रखो, तो हाथ में हाथ नशे की बात है, हाथ में हाथ सिक्योरिटी की बात है, सिक्योर्ड फील करेंगे। तो ये पुरुषार्थ करेंगे आज, ठीक है? दो चीज पूरे दिन। ओके जी, आत्मिक स्वरूप का और हाथ में हाथ। फिजिकल करना है फिजिकल कर लो, पर आत्मा में ज्यादा फीलिंग आएगी इसमें। ओके, ओम शांति। चले रिवीजन करते शुरू। ओके जी, सभी ने टोली खाई, गुजिया खाया बाबा के घर का? खाया नहीं खाया? नहीं खाया। <laughs>